हेलो दोस्तों, आज हम लोग hcf से रिलेटेड क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या है कि वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो चौंसठ और अस्सी को पूर्णतः विभाजित करती है, यानी कि चौंसठ और अस्सी को पूरी तरह से काटती है, यानी कि डिवाइड करती है। तो हम लोग समझेंगे कि क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है। देखिए, इस तरह के क्वेश्चन में स्टूडेंट को काफ़ी कन्फ्यूजन होता है कि हमें चौंसठ और अस्सी का hcf निकालना है या lcm निकालना है। तो hcf निकालना है, lcm निकालना है, डिसाइड कैसे होता है? तो चलिए सबसे पहले हम लोग hcf और lcm के फुल फॉर्म से समझते हैं, यानी कि तो सबसे पहले हम लोग hcf का मतलब समझते हैं। तो देखिए, hcf का फुल फॉर्म होता है एस से हाईएस्ट, सी से कॉमन, एफ से फैक्टर, यानी कि highest common factor. Hindi meaning देखें तो हाईएस्ट का मतलब होता है सबसे बड़ी, कॉमन मतलब जो एक समान हो, फैक्टर मतलब गुणनखंड, गुणनखंड यानी कि सबसे बड़ी गुणनखंड। तो hcf का मतलब हो रहा है सबसे बड़ी गुणनखंड। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो चौंसठ और अस्सी को पूर्णतः विभाजित करती है। तो चौंसठ और अस्सी को वही संख्या काट सकती है जो चौंसठ और अस्सी का गुणनखंड हो, और सबसे बड़ी संख्या पूछा जा रहा है, यानी कि सबसे बड़ी गुणनखंड के बारे में पूछा जा रहा है। तो हम लोग समझ चुके हैं कि जब सबसे बड़ी गुणनखंड के बारे में पूछा जाए तो हमें hcf निकालना होता है, यानी कि चौंसठ और अस्सी का हम लोग hcf निकालेंगे। और lcm कब निकालना होता है हम लोग अगले क्वेश्चन में चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग चौंसठ और अस्सी का hcf निकालते हैं। तो चौंसठ और अस्सी का hcf हम लोग भाग विधि से निकालेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमें क्या करना होता है कि सबसे छोटी संख्या ढूंढना होता है। तो सबसे छोटी संख्या चौंसठ है, यानी कि चौंसठ से हम लोग अस्सी में भागा देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चौंसठ से अस्सी में हमें भागा देना है। तो हम लोग सबसे पहले भाग का फॉर्मेट बनाएंगे। तो हम लोग जानते हैं कि चौंसठ से अस्सी में एक बार में ही भागा जाएगा। अगर दो बार में भागा लगाते हैं तो अस्सी से बड़ी संख्या हो जाएगी। तो हम लोग एक बार में भागा लगाएंगे एक, और यहाँ चौंसठ लिखेंगे क्योंकि चौंसठ गुना एक चौंसठ होता है। अब हमें अस्सी में से चौंसठ को माइनस करना है, कि घटाना है। तो जीरो में से चार घटाएंगे, यानी कि जीरो इस आठ से हासिल लेगा तो इसके पास दस बन जाएगा, दस में से चार घटाएंगे तो छः बचेगा, और यहाँ सात बचा हुआ है क्योंकि हासिल देने के बाद सात में से छः एक बचेगा। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या होता है कि इस चौंसठ का हम लोग यहाँ लिखेंगे, यानी कि शेषफल से चौंसठ को भागा देंगे। तो सोलह से चौंसठ में चार बार में भागा जाएगा और इसका जो प्रोडक्ट है सो चौंसठ आएगा, यानी कि सेम संख्या। तो चौंसठ में से चौंसठ को हम लोग माइनस करेंगे तो शेषफल यहाँ जीरो आ जाएगा, यानी कि हमारा hcf का प्रोसेस कंप्लीट होता है। और hcf कौन सी संख्या है? जो संख्या अंतिम में भाजक हो, यानी कि सोलह यहाँ चौंसठ और अस्सी का hcf है। hcf बराबर सोलह।
तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर सोलह हो जाएगा। क्यों? क्वेश्चन को समझिए, क्वेश्चन के अनुरूप हम लोग आंसर को समझेंगे। देखिए, सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो चौंसठ और अस्सी को पूर्णतः विभाजित करती है? तो हम लोग सोलह इसका आंसर फाइंड कर चुके हैं, यानी सबसे बड़ी संख्या सोलह है जो चौंसठ और अस्सी को पूर्णतः विभाजित करती है। चौंसठ और अस्सी को काटने वाली संख्या सोलह से बड़ी संख्या नहीं हो सकती है, यानी कि अगर हम लोग ढूंढना भी चाहें तो वैसी संख्या नहीं ढूंढ सकते हैं जो सोलह से बड़ी हो और चौंसठ और अस्सी को भागा दे रही हो। तो हम लोग सीख चुके हैं कि इस तरह के क्वेश्चन को hcf के थ्रू कैसे सॉल्व करते हैं। तो अगर आपको मेथड समझ में आता है, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि हम इसी तरह का वीडियो बनाते रहते हैं जो आपके काम का हो। Thank you.